दो, भारतिय अर्थवियवस्था 1950-1990 इस पार्ट के अध्ययन के बाद आप भारत की पंचवर्षिय योजनाओं के लक्षों को जानेंगे वर्ष 1950-1990 तक विभिन क्षेत्र को जैसे क्रिशी और उद्योग में अपनाई गई विकास की नीतियों को समझेंगे एक नियमित अर्थवियवस्था के गुनों तथा सीमाओं की विवेचना कर सकेंगे भारत में योजना का मुख्योद देश्य विकास की एक ऐसी प्रक्रिया प्रारंब करना है जो रहन सहन के स्तर को उंचा उठाए तथा लोगों के लिए सम्रिध एवं वैविद्यपूर्ण जीवन के नए अफसर उपलब्द कराएगी प्रथम पंचवर्षिय योजना 2.1 परिचे 15 अगस्त 1947 के दिन भारत में स्वतंत्रता का एक नया प्रभातो दिद हुआ अंततह 200 वर्षों के ब्रिटिश शासन के बाद हम अपने भागय के विधाता बन गए अब राष्ट्र के नव निर्मान का कारिय हमारे अपने हाथों में था स्वतंत्र भारत के नेताओं को अन्य बातों के साथ साथ ये भी तै करना था कि हमारे देश में कौन सी आर्थिक प्रणाली सबसे उप्युक्त रहेगी जो केवल कुछ लोगों के लिए नहीं बलकि सरवजन कल्यान के लिए कार्य करेगी विबिन प्रकार की आर्थिक प्रणालियां हो सकती हैं देखें बॉक्स 2.1 पर जवाहलाल नहरू को समाजवाद का प्रतिमान सबसे अच्छा लगा किन्तु वे भी भूत पूर्व सोव्यत संग की उस नीती के पक्ष्थर नहीं थे जिसमें उत्पादन के सभी साधन, खेत और कारखाने, सरकार के स्वामित्व के अंतरगत थे कोई निजी समपत्ती नहीं थी लोकतंत्र के प्रती वचनबद भारत जैसे देश में सरकार के लिए पूर्व सोव्यत संग की तरह अपने नागरिकों के भू स्वामित्व के प्रतिमानों तथा अन्य समपत्तियों को परिवर्तित करपाना संभव नहीं था नहरू तथा स्वतंत्र भारत के अनेक अन्य नेताओं और चिंतकों ने मिलकर नफ स्वतंत्र भारत के लिए पूंजीवाद तथा समाजवाद के अतिवादी व्याख्या के किसी विकल्प की खोजगी बुनियादी तोर पर यद्यपी उन्हें समाजवाद से सहानुगूती थी फिर भी उन्होंने ऐसी आर्थिक प्रनाली अपनाई जो उनके विचार में समाजवाद की श्रेष्ट विशेष्टाओं से युक्त किंतु कमियों से मुक्त थी इसके अनुसार भारत एक समाजवादी समाज होगा जिसमें सारवजनिक क्षेत्रक एक सशक्त क्षेत्रक होगा जिसके अंतरगत निजी संपत्ती और लोकतंत्र का भी स्थान होगा सरकार अर्थ्व्यवस्था के लिए योजना बनाएगी, देखें बॉक्स दो दशमलव दो निजीक शेत्रक को भी योजना प्रयास का एक अंग बनने के लिए प्रोथ साहित किया जाएगा अध्योगिक मीती प्रस्ताव 1948 तथा भारतिय सम्विधान के नीती निदेशक सिध्धानतों का भी यही द्रिष्टिकोन है वर्ष 1950 में प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में योजना आयोग की स्थापना की गई इस प्रकार पंचवर्षिय योजनाओं के युग का सूत्रपात हुआ इन्हें कीजिए विश्व में प्रचलित विबिन आर्थिक प्रणालियों का एक चाट बनाए पूंजिवादी, समाजवादी तथा मिश्रित अर्थ व्यवस्था वाले देशों की सूची बनाए ग्रेटर दन किसी क्रिशी फॉर्म पर अपनी कक्षा के साथ भ्रमन की योजना बनाए कक्षा के साथ समूव बनाएं और प्रत्येक समूव को एक विशेश विशे में जानकारी एकत्र करने का काम सौपदे उदाहरन के लिए इस ब्रमन का उद्देश्य इसमें खर्च होने वाली धन राशी लगने वाला समय तथा संसाधन साथ जाने वाले ऐसे व्यक्ती जिन से संपर्क स्थापित करना है ब्रमन के स्थानों के नाम पूछे जाने वाले संभावित प्रशना दी अपने शिक्षक की सहायता से इन विशिष्ट उद्देश्यों का संग्रह कीजिए तथा ऐसे क्रिशी फार्म के ब्रमन की सफलता के दीरकलिक उद्देश्यों से उनकी तुलना कीजिए बॉक्स दो दशमलव एक आर्थिक प्रनालियों के प्रकार प्रतेक समाज को तीन प्रशनों के उत्तर देने होते हैं देश में किन वस्तूओं और सेवाओं का उत्पादन किया जाए डॉट वस्तूओं और सेवाओं किस प्रकार उत्पादित की जाए उत्पादक इस कार्य में मानव श्रम का अधिक प्रयोग करे अत्वपूंजी मशीनों का उत्पादित वस्तूओं और सेवाओं का विभिन व्यक्तियों के बीच किस प्रकार वित्रण किया जाना चाहिए इन सभी प्रश्णों का एक उत्तर तुमानग और पूर्टी का बाजार की शक्तियों पर निर्भर करता है बाजार अर्थव्यवस्था में जिसे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था भी कहते हैं उन्ही उक्भोकता वस्तूओं का उत्पादन होता है जिनकी बाजार में मांग है इसमें वही वस्तूओं उत्पादित की जाती हैं जिन्हें देश के घरेलू या विदेशी बाजारों में सलाब बेचा जा सके यदि कारों की मांग है तो कारों का उत्पादन होगा और साइकलों की मांग है तो साइकलों का उत्पादन होगा यदि श्रम पूंजी की अपेक्षा सस्ता है तो अधिक श्रम प्रधान विधियों का प्रयोग होगा और यदी श्रम की अपेक्षा पूंजी सस्ती है उत्पादन की अधिक पूंजी प्रधान विदियों का प्रयोग होगा पूंजीवादी अर्थ व्यवस्था में उत्पादित वस्तों का विभिन व्यक्तियों के बीच श्वित्रन उनकी आवश्यक्ताओं के अनुसार नहीं होता अधिकांच विभाजन इस आधार पर होता है कि व्यक्तियों की क्रै क्षमता कितनी है और वे किन वस्तूओं और सेवाओं को खरीदने की क्षमता रखते हैं अभिप्राय यह है कि खरीदने के लिए जेब में गरीबों की क्रेशक्ती नहीं है परिनामस्वरूप इस वस्तूओं की उत्पादन और पूर्टी बजार शक्ति के अनुसार नहीं हो सकती है हमारे प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नहरू को ऐसी व्यवस्था पसंद नहीं थी क्यूंकि ऐसी व्यवस्था को अपनाने कि इसे हमारे देश के अधिकान्ष लोगों को अपनी स्थिती सुधारने का अफसर ही नहीं मिल पाता समाजवादी समाज इन तीनों प्रशनों के उत्तर पूल्ट यःब हिन तरीके से देता है समाजवादी समाज में सरकार ही यह निरनाई लेती है कि समाज की आवश्यक्ताओं के अनुसार भिन वस्तूओं का उत्पादन किया जाए यह माना जाता है कि सरकार यह जानती है कि देश के लोगों के हित में क्या है इसलिए लोगों की वैयक्तिक इच्छाओं को कोई महत्व नहीं दिया जाता सरकार ही यह निरनाय करती है कि वस्तूओं का उत्पादन तथा वित्रण किस प्रकार किया जाए सिद्धान ततह यह माना जाता है कि समाजवाद में वित्रण लोगों की आवश्यक्ता के आधार पर होता है उनकी क्रैक्षमता के आधार पर नहीं इसके विप्रीत एक समाजवादी राष्ट अपने सभी नागरिकों को नेशुल्क स्वास्थे सेवाए सुलब कराता है अधिक्तर आर्थिक गतिविधियां सामाजिक सिध्धान्त द्वारा निर्देशित होती है अधिकांच अर्थवियवस्थाएं मिश्रित अर्थवियवस्थाएं हैं अर्थात सरकार तथा बाजार एक साथ इन तीनों प्रशनों के उत्तर देते हैं जिसका वह अच्छा उत्पादन कर सकता है, तथा सरकार उन आवश्यक वस्तूओं और सेवाओं को सुलब कराती है, जिन्हें बाजार सुलब कराने में विफल रहता है। बॉक्स दो दशमलव दो योजना क्या है? योजना इसकी व्याख्या करती है कि किसी देश के संसाधनों का प्रयोग किस प्रकार किया जाना चाहिए। योजना के कुछ सामान्य तथा कुछ विशेश उद्देश्य होते हैं, जिनको वेक निर्दिष्ट समयावधी में प्राप्त करना होता है। भारत में योजनाए पांच वर्ष की अवधी की होती थी और इसे पंच वर्ष ये योजनाए कहा जाता था। ये शब्दावली राष्ट्रियन योजन में अग्रणी देश पूर्व सोवेत संग से ही ली गई थी। हमारे योजना के वर्ष 2017 तक के प्रिलेखों में केवल पांच वर्ष की योजना अवधी में प्राप्त किये जाने वाले उद्देश्यों का ही उलेख नहीं किया गया। अपितु उनमें आगामी बीस वर्षों में प्राप्त किये जाने वाले उद्देश्यों का भी उलेक होता है इस बीरकालिक योजना को परिप्रेक्षात्मक योजना कहते हैं पंच्वर्शिय योजनाओ द्वारा परिप्रेक्षयात्मक योजनाओं के लिए आधार प्राप्थ होने की अपेक्षा की जाती है। ये तो संभव नहीं होगा कि सभी योजनाओं में उसके सभी लक्षियों को एक समान महत्व दिया जाए। वस्तुता विभिन लक्षियों में कुछ अंतर्ध्र भी हो सकता है। आयोजकों को इस प्रकार के विरोधूं का संतुलन करना पड़ता है। ये कारियर इतना सहज नहीं है। भारत की विबिन योजनाओं में अलग-अलग लक्षों पर बल दिया गया है भारत की पंचवर्शिय योजनाई यह नहीं बताती थी कि प्रतेक वस्तो और सेवा का कितना उत्पादन किया जाएगा यह न तो संभव है और नहीं आवश्यक पूर्व सोवियत संग ने ये कार्य करने का प्रयास किया था और वह पूरी तरह विफल रहा अतह इतना ही परयाप्त है कि योजनाई उनीक शेत्रकों के विशय में स्पष्ट लक्षय निर्धारित करें जिनमें उनकी महत्व पूर्भूमिका हो जैसे विद्युत उत्पादन और संचायादी शेश को बजार पर छोड़ दिया जाना ही अधिक श्रेयस कर रहता है किसी योजना के स्पष्ट निर्धिष्ट लक्षय होने चाहिए पंचवर्षिय योजनाई के लक्षय थे समृद्धी, आधुनिकी करण, आत्मनिर्भरता और समानता इसका अर्थ यह नहीं है कि प्रतेक योजना में इन लक्षयों को एक समान महत्व दिया गया है सीमित संसाधनों के कारण प्रतेक योजना में ऐसे लक्षयों का चैन करना पड़ता है जिनको प्राथमिक्ता दी जानी है हाँ योजना कारों को ये सुनिश्चित करना होता है कि जहां तक संभव हो चारों उद्देश्यों में कोई अंतर विरोध न हो आईए योजना के इन लक्षियों के विशे में विस्तार जानने का प्रयास करें संभव्रिद्धी इसका अर्थ है देश में वस्तू और सेवाओं की उत्पादन क्षमता में विर्द्धी इसका अभिप्राय उत्पादक पूंजी के अधिक भंडार या परिवहन बैंके गादी सहायक सेवाओं का विस्तार या उत्पादक पूंजी तथा सेवाओं की दक्षता में वृद्धी से है अर्थशास्त की भाषा में आर्थिक समृद्धी का प्रामानिक सूचक सकल घरेलिव उतपाद जी डीपी में निरंतर वृद्धी है जी डीपी एक वर्ष की अवधी में देश में हुए सभी अंतिम वस्तूओं और सेवाओं के उत्पादन का बाजार मुय होता है आपने यह अवधारणा कक्षा X में भी पड़ी है यदि GDP को एक केक मान लिया जाए तो सम्रिद्धी का आर्थ इसके आकार में व्रिद्धी होगा यदि केक बड़ा होगा तो अधिक लोग उपभोग कर पाएंगे यदि भारतिय जनता को अधिक सम्रिद्ध और विविद्धा पूर्ण जीवन यापन करना है प्रथम पंचवर्षिय यूजना के अनुसार तो वस्तूं और सेवाओं का अधिक उत्पादन करना आवश्यक है देश का सकल घरेली उत्पाद देश की अर्थ व्यवस्था के विबिन क्षेत्रकों से प्राप्त होता है ये क्षेत्रक हैं क्रिशी क्षेत्रक और द्योगिक क्षेत्रक और सेवा क्षेत्रक इन क्षेत्रकों के यूगदान से ही अर्थ व्यवस्था का धाचा तैयार होता है कुछ देशों में सकल घरेलू उत्पाद की सम्वृद्धी में कृषी का योगदान अधिक होता है तो कुछ में सेवा क्षेत्रक की वृद्धी इसमें अधिक योगदान करती है बॉक्स दो दशमलव तीन महालनोबिस भारतिय योजनाओं के निर्माता भारत की पंचवर्शिय योजनाओं के निर्मान में अनेक प्रसिद्ध विचारकों का योगदान रहा है उनमें सांखिय कीविद प्रशांत चिंड महालनोबिस का नाम उलेखनिय है दवितिय पंचवर्शिय योजना का सामाने तह विकासात्मक योजना में एक अती महत्वपून योगदान है योजना का काम सही माइने में दवितिय पंचवर्शिय योजना से प्रारंब हुआ इसमें भारतिय योजना के लक्षों से संबंधित आधारिक विचार दिये गए हैं ये योजना महालनोबिस के विचारों पर आधारित थी इस अर्थ में उन्हें भारतिय योजना का निर्माता माना जा सकता है महालनोबिस का जन्म 1893 में कलकत्ता, कोलकाता में हुआ था इनकी शिक्षा प्रेजिडेंसी कॉलेज कलकत्ता, कोलकाता तथा सेंट्रल युनिवरसिटी इंग्लेंड में हुई सांखे की विशय में उनके योगदान के कारण उन्हें अंतराश्ट्रिय ख्याती मिली 1945 में उन्हें ब्रिटिंग की एक सोसाइटी का फेलो, सदस्य, बनाया गया यह वैज्यानिकों का एक सर्वादिक प्रतिष्ठित समगठन है जिसका सदस्य केवल उतकृष्ट वैज्यानिकों को ही बनाया जाता है महालनोबिस ने कोलकाता में भारतिय सांख्य की संस्थान आई, एस, आई, स्थापना की तथा सांख्य नामक एक जर्नल निकाला जो आज भी सांख्य की विदों के लिए परस पर विचार विमर्ष के लिए एक प्रतिष्ठित मंच बना हुआ है आज भी आई, एस, आई, तथा सांख्य दोनों को ही समस्थ विश्व में सांख्य की विदों और अर्थशास्त्रियों द्वारा अतिसम्मान की द्रिष्टी से देखा जाता है ग्वितिय पंचवर्शिय योजना के दोरान महालनोबिस ने भारत के आर्थिक विकास के लिए भारत तथा विदेशों से प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों को आमंत्रित किये जाने की सलाह दी कालांतर में इन में से कुछ अर्थशास्त्रियों को नोबेल पुरसकार मिला यह इस बात को दर्शाता है कि उन्हें प्रतिभाशाली व्यक्तियों की पहचान थी महालनोबिस द्वारा आमंतरित किये गए अर्थशास्त्रियों में वे लोग भी थे जुद्वितिय पंचवर्शिय योजना के समाजवादी सिध्धानतों के कट्व आलोचक थे दूसरे शब्दों में वह अपने आलोचकों को सुनने के भी चुक थे यह उनकी महान विद्वता का दियोतक है आज अनेक अर्थशास्त्री महालनोबिस के योजना संबंधी दृष्टिकों को अस्वीकार करते हैं परंतो भारत को आर्थिक प्रगती के पत्थ पर अग्रसर करने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका के लिए उन्हें सदैव स्मरण किया जाएगा सांकिय की विद सांकिय किया सिध्धान्त में उनकी योगदान से लाब उठाते रहेंगे बॉक्स दो दशमलव चार सेवा क्षेत्रिक देश के विकास के साथ साथ इसमें एक सन्रचनात्मक परिवर्टन आता है भारत में तो ये परिवर्टन बहुत विचित रहा है सामान्यता विकास के साथ साथ सकल घरेलू उत्पाद में क्रिशी का अंश कम होता है और उद्योगों का अंश प्रधान होता है विकास के उच्चतर स्तर पर पहुँच कर जीडीपी में सेवाओं का अंश दान अन्य दोनों क्षेत्रकों से अधिक हो जाता है भारत में जैसा की एक गरीब देश में अपेक्षा की जाती है जीडीपी में क्रिशी का अंश पचास प्रतिशत से अधिक था किन्तु 1990 में सेवाक शेत्रक का अंच बढ़कर 40.59 प्रतिशत हो गया ये क्रिशी तथा उद्योग दोनों से ही अधिक था ऐसी स्थिती तो प्रायह विक्सित देशों में ही पाई जाती है 1991 के बाद की अवदी में तो सेवाक शेत्रक के अंच की सम्वृद्धी की एह प्रवृति और बढ़ गई इससे देश में वैश्वी करण का प्रारंब हुआ इसकी चर्चा अध्याय तीन में विस्तार से की जाएगी आधुनिकी करणह वस्तूओं और सेवाओं का उत्पादन बढ़ाने के लिए उत्पादकों को नई प्रोद्योगी की अपनानी पड़ती है उदाहरन के लिए किसान पुराने बीजों के स्थान पर नई किस्म के बीजों का प्रयोग कर खेतों की पैदावार बढ़ा सकता है उसी प्रकार एक फैक्टरी नई मशीनों का प्रयोग कर उत्पादन बढ़ा सकती है नई प्रोध्योगिकी को अपनाना ही आधुनिकी करण है आधुनिकी करण केवल नवीन प्रोध्योगिकी के प्रयोग तक सीमित नहीं है बलकि इसका उद्देश्य समाजिक ब्रिष्टिकून में परिवर्तन लाना भी है जैसे ये स्विकार करना की महिलाओं का अधिकार भी पुरुशों के समान होना चाहिए करमपरागत समाज में नारी का कारेक्षेत घर की सीमाओं तक सीमित मान लिया जाता है आधुनिक समाज में नारी की प्रतिभाओं का घर से बाहर बैंकों, कारखानों, विद्यालेयों आदी स्थानों पर प्रयोग किया जाता है और ऐसा करने वाला समाज ही अधिकांश्टह सम्रिध होता है इन्हें कीजिए ग्रेटर दन निमनलिखित के लिए प्रयुक्त प्रोध्योगी की में आए परिवर्तनों पर अपनी कक्षा में चर्चा कीजिए ग्रेटर दन उन वस्तूओं को ग्यात कीजिए तथा उन मुख्य वस्तूओं की सूची बनाए जिनका भारत ने 1990-91 तथा 2018-19 इसके लिए प्रिष्ट संख्या 192 भी देखें के दोरान आयात एवम निर्यात किया था ख अंतर बताए ख क्या आपको आत्मनिर्भरता का प्रभाव दिखाई देता है चर्चा करें उपर्युक्त विशयों में विस्तृत जानकारी के लिए आप नवीनतम आर्थिक सर्वेक्षन को देख सकते हैं आत्मनिर्भरता कोई राष्ट राधुनिकी करण और आर्थिक सम्वृद्धी अपने अत्वा अन्य राष्ट्रों से आयातित संसाधनों के प्रयोग के द्वारा कर सकता है हमारी प्रथम साथ पंचवर्शिय योजनाओं में आत्मनिर्भरता को महत्व दिया गया जिसका अर्थ है कि उन चीजों के आयात से बचा जाए जिनका देश में ही उत्पादन संभव था इस मीती को विशेशकर खाद्यान के लिए अन्य देशों पर निर्भरता कम करने के लिए आवश्यक समझा गया हाल ही में विदेशी शासन से मुक्त हुए देश के लोगों की आत्मनिर्भरता की नीती को महत्व देना समझा जा सकता है इसके अतिरिक्त यह आशनका भी थी कि आयातित खाद्यान, विदेशी प्रोध्योगी की और पूंजी पर निर्भरता किसी न किसी रूप में हमारे देश की नीतियों में विदेशी हस्तक्षेप को बढ़ा कर हमारी संप्रभुता में बाधा डाल सकती थी समानता केवल समृद्धी, आधुनिकी करण और आत्म निर्भरता के द्वारा ही जनसामान्य के जीवन में सुधार नहीं आ सकता किसी देश में उच्च समृद्धी दर और विक्सित अत्यादुनिक प्रोद्योगी की का प्रयोग होने के बाद भी अधिकांच लोग गरीब हो सकते हैं ये सुनिश्चित करना आवश्यक है कि आर्थिक सम्रिद्धी के लाब देश के निर्धन वर्ग को भी सुलब हों, केवल धनी लोगों तक ही सीमित न रहें। अतह सम्रिद्धी, आधुनिकी करण और आत्मनिर भरता के साथ साथ समानता भी महत्वपून है। प्रति एक भारतिय को भोजन, अच्छा आवास, शिक्षा, स्वास्थे सेवाएं जैसी मूलभूत आवश्यक्ताओं को पूरा करपाने में समर्थ होना चाहिए और धन सम्पत्ती के वित्रण की असमानताएं भी कम होनी चाहिए। आएए, अब ये जानने का प्रयास करें कि 1950 से 1990 तक की अवधी में लागू की गई प्रथम साथ पंचवर्शिय योजनाओं ने किस प्रकार इन चार लक्षियों की प्राप्ती के प्रयास किये तथा क्रिशी, उद्योग और व्यापार के संदर्ब में ये प्रयास कहां तक स सफल रहे। वर्ष 1991 के बाद अपनाई गई नीतियों और विकासात्मक मुद्दों के बारे में आप अगले अध्याय में पढ़ेंगे। उन्हें अधिक प्रेरणा मिलेगी, लेंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि भू स्वामित्व से क्रिशक को अधिक उत्पादन का लाब मिलता है। काश्टकारों को भूमी में सुधारों की कोई प्रेरणा नहीं होती क्योंकि अधिक उत्पादन से जमीनदार को ही लाब मिलता है प्रेरणा प्रदान करने में स्वामित्व के महत्व को बताने के लिए पूर्व सोवेट संग के किसानों के द्वारा बिखरी हे तो फलों की पैकिंग करने में लापरवाही का उदाहरन दिया जाता है वे सड़े गले फलों और ताजे फलों को एक ही बॉक्स में पैक कर देते थे आज प्रतेक किसान ये जानता है कि सड़े गले फल ताजे फलों को भी खराब कर देते हैं यदि उन्हीं एक साथ पैक किया जाए इससे किसान को ही हानी होगी क्योंकि फल बेक नहीं पाएंगे अतह प्रश्म उतता है कि सोवियत संग के किसान ऐसा काम क्यूं करते थे जो उनको साफ तोर पर हानी पहुँचाए इसका अर्थ किसानों के सम्मुक प्रेरनाओं से है क्योंकि पूर्व सोव्यत संग में किसान भूमी के स्वामी नहीं थे अतह न उन्हें लाब होता था और न हानी स्वामित्व न होने के कारण कृष्कों को दक्ष होने की कोई प्रेरना नहीं होती थी इससे इस बात की भी जानकारी मिलती है कि अती उपजाव विशाल कृषी क्षेत्रक के उपलब्ध होने के बावजूद सोव्यत संग में कृषी क्षेत्रक का उत्पादन कम क्यूं था? 2.3 कृषी आपने पहले अध्याय में पढ़ा कि अपनिवेशिक शासन काल में कृषी क्षेत्रक में न तो सम्वृद्धी हुई और नहीं समता रह पाए स्वतंत्र भारत के नीती निर्माताओं को इन मुद्दों पर विचार करना पड़ा तथा उन्होंने भू सुधारों तथा उच्च पैदावार वाली किस्म के बीजों के प्रयोग द्वारा भारती एक रिशी में एक क्रांती का संचार किया भू सुधार अस्वतंत्रता प्राप्ती के समय देश की भू धारन पद्धती में जमीनदार जागीरदार आदी का वर्चस्व था ये खेतों में कोई सुधार किये बिना मात्र लगान की वसूली किया करते थे भारतिय क्रिशी क्षेत्रक की निम्नूत पादक्ता के कारण भारत को संयुक्त राज्यव अमेरिका, USA से अनाज का आयात करना पड़ा क्रिशी में समानता लाने के लिए भू सुधारों की आवश्यक्ता हुई जिसका मुख्यद यह जोतों के स्वामित्व में परिवर्तन करना था स्वतंत्रता के एक वर्ष बाद ही देश में बिचौलियों के उन्मूलन तथा वास्तविक क्रिशकों को ही भूमी का स्वामी बनाने जैसे कदम उठाए गए इसका उद्देश यह था कि भूमी का स्वामित्व किसानों को निवेश करने की प्रेरना देगा बॉक्स 2.5 बशर्ते उन्हें परियाप्त पूंजी उपलब्द कराई जाए दरसल समानता को बढ़ाने के लिए भूमी की अधिक्तम सीमा निर्धारन एक दूसरी नीती थी इसका अर्थ है किसी व्यक्ती की क्रिशी भूमी के स्वामित्व की अधिक्तम सीमा का निर्धारन करना इस मीती का उद्देश्य कुछ लोगों में भू स्वामित्व संकेंद्रुन को कम करना था बिचौलियों के उन्मूलन का नतीजा ये था कि लगभग 200 लाख काश्टकरों का सरकार से सीधा संपर्क हो गया तथा वे जमीनदारों के द्वारा किये जा रहे शोशन से मुक्त हो गए भू स्वामित्व से उन्हें उत्पादन में वृद्धी के लिए प्रोथसाहन मिला इससे कृशी उत्पादन में वृद्धी हुई किन्तु बिचौलियों के उन्मूलन कर समानता के लक्षे की पूर्ण प्राप्ती नहीं हो पाए कानून की कमियों का लाब उठा कर कुछ भूतपूर्ग जमीनदारों ने कुछ ख्षेत्रों में बहुत बड़े भूखंडों पर अपना स्वामित्व बनाए रखा कुछ मामलों में काश्टकारों को बेदखल कर दिया गया और भूस्वामियों ने अपने किसान भूस्वामी वास्तविक ख्रिशक होने का दावा किया फ्रिष्कों को भूमी का स्वामित्व मिलने के बाद भी निर्धन्तम कृशी श्रमिकों जैसे बतायदार तथा भूमी ही श्रमिक, को भूमी सुधारों से कोई लाब नहीं हुआ अधिक्तम भूमी सीमा निर्धारन कानून में भी बाधाये आए बड़े जमीदारों ने इस कानून को न्यायालयों में चुनौती दी जिसके कारण इसे लागू करने में देर हुई इस अवधी में वे अपनी भूमी निकट संबंधियों आदी के नाम करा कर कानून से बच गए कानून में भी अनेक कमिया थी जिनके द्वारा बड़े जमीदारों ने भूमी पर अधिकार बनाए रखने के लिए लाब उठाया केरल और पश्चन बंगाल की सरकारे वास्तविक किसान को भूमी देने की नीती के प्रती प्रतिबध्ध थी इसी कारण इन प्रांतों में भूसुधार कारे क्रमों को विशेश सफलता मिली दुर्भाग्यवश अन्य प्रांतों की सरकारों में इसतर की प्रतिबधता नहीं थी अतैव आज तक जोतों में भारी असमानता बनी हुई है हरित क्रांते स्वतंत्रता के समय देश की 75 प्रतिशत जनसंख्या क्रिशी पर आश्रित थी इस क्षेत्रत में उत्पादक्ता बहुत ही कम थी क्योंकि पुरानी प्रोध्योगिकी का प्रयोग किया जाता था और अधिसंख्या किसानों के पास आधारिक सनरचना का भी नितान तभाव था भारत की क्रिशी मांसून पर निर्भर है यदि मांसून स्तर कम होता था तो किसानों को कठिनाई होती थी क्योंकि उन्हें सिचाई सुविधाय उपलब्ध न थी ये सुविधा कुछ ही किसानों के पास थी आपनिवेशिक काल का क्रिशी गतिरोध हरित क्रांती से स्थाई रूप से समाप्थ हो गया इसका तात्परिय उच्च पैदावार वाली किस्मों के बीजों HYV के प्रयोग से है विशेशकर गेहूं तथा चावल उत्पादन में वृद्धी से इन बीजों के प्रयोग के लिए परियाप्त मात्रा में उर्वकों, कीटनाशकों तथा निश्चित जल पूर्ती की भी आवश्यक्ता थी इन आगतों का सही अनुपात में प्रयोग होना भी महत्वपूर्ण है बीजों की अधिक पैदावार वाली किस्मों से लाब उठाने वाले किसानों को सिंचाई की विश्वस्निय सुविधाओं और उर्वकों तथा कीटनाशकों आदी की खरीदारी के लिए वित्तिय संसाधनों की आवश्यक्ता थी अतहा हरित क्रांती के पहले चरण में लगभग 1960 के दशक के मध्य से 1970 के दशक के मध्य तक HYV बीजों का प्रयोग पंजाब, आंध्रप्रदेश और तमिलनाडु जैसे अधिक सम्रिधर राज्यों तक ही सीमित रहा इसके अतिरिक्त HYV बीजों का लाब केवल गेहुन पैदा करने वाले क्षित्रों को ही मिल पाया हरित क्रांती के दवितिय चरण, 1970 के दशक के मध्य से 1980 के दशक के मध्य तक में HYV बीजों की प्रोद्योगिकी का विस्तार कई राज्यों तक पहुँचा और कई फसलों को लाब हुआ इस प्रकार हरित क्रांती प्रोद्योगिकी के प्रसार से भारत को खाद्यान उत्पादन में आत्म निर्भरता प्राप्त हुई अब भारत अपने खादे संबंधी आवश्यक्ताओं की पूर्ती के लिए अमेरिका या किसी अन्य देश की कृपा पर निर्भर नहीं थे यदि किसान बाजार में बेचने की जगह इस उत्पादन का अधिकांश भाग स्वेम ही उप्भोग करें तो अधिक उत्पादन से अर्थव्यवस्था पर कुल मिला कर कोई फर्क नहीं पड़ेगा दूसरी और यदि किसान पर्यापत मात्रा में अपना उत्पादन बाजार में बेच सके तो अधिक उत्पादन का निश्चे ही अर्थव्यवस्था पर प्रभाव पर सकता है किसानों द्वारा उतपादन का बाजार में बेचा गया अँशी विपनित अधिशेश कहलाता है हरित क्रांती काल में किसान अपनी गेहून और चावल के अतिरिक्त उतपादन का अच्छा खासा भाग बाजार में बेच रहे थे इसके फलस्वरूप खाद्यानों की कीमतों में उपभोग की अन्यवस्तूओं की अपेक्षा कमी आई अपनी कुल आए के बहुत बड़े प्रतिशत का भूजन पर खर्च करने वाले निमना आए वर्गों को कीमतों में इस सापेक्ष कमी से बहुत लाब हुआ हरित करांती के कारण सरकार परियाप्त खाद्यान पराप्थ कर सुरक्षित स्टॉक बना सकी जिसे खाद्यानों की कमी के समय प्रयोग किया जा सकता था यद्यपी हरित क्रांती से देश बहुत लाभानवित हुआ है पर यह प्रोध्योगी की पूरी तरह निरापद नहीं है एक जोखिम ये था कि इससे छोटे और बड़े किसानों के बीच असमानताएं बढ़ने की संभावनाए थी क्योंकि केवल बड़े किसान अपेक्षित आगतों को खरीदने में सक्षम थे जिससे उन्हें हरित क्रांती का अधिकान शलाब प्राप्त हो जाता था इसके अतिरिक्त इन फसलों में कीटनाशकों के आक्रमन की भी संभावनाएं अधिक होती है ऐसी दशा में इस प्रोध्योगिकी को अपनाने वाले छोटे किसानों की फसल का सब कुछ नश्ट हो जाता है सौभाग यवश सरकार द्वारा किये गए कुछ उपायों के कारण ये आशनकाए सत्य साबित नहीं हुई सरकार ने निम्ग व्याजदर पर छोटे किसानों को रिंड दिये और उर्वकूं पर आर्थिक सहायता दी ताकि छोटे किसानों को ये आवश्यक आगत उपलब्ध हो सकें शोटे किसानों को इन आगतों के प्राप्ती से छोटे खेतों की उपज और उत्पादक्ता भी समय के साथ बड़े खेतों की पैदावार के बराबर हो गई इस प्रकार हरित क्रांती से छोटे बड़े सभी किसानों को लाब मिला सरकार द्वारा स्थापित अनुसंधान संस्थानों की सेवाओं के कारण छोटे किसानों के जोखिम भी कम हो गए जो कीतनाशकों के आक्रमन से उनकी फसलों की बर्बादी का कारण थे यदि सरकार ने इस प्रोध्योगिकी का लाब छोटे किसानों को उपलब्द कराने के लिए व्यापक प्रयास नहीं किये होते तो इस क्रांती का लाब केवल धनी किसानों को ही मिलता आपने पिछली कक्षा में पढ़ा होगा कि बाजार में कीमतों का निर्धारन किस प्रकार होता है ये समझना आवश्यक है कि कीमते वस्तूओं की उपलब्धता का समकेतक है यदि कोई वस्तूदूर्लब हो जाती है तो इसकी कीमत बढ़ जाती है और कीमतों के आधार पर उसके प्रयोग के संबंध में सही निर्णाई लेने की इसके उपभूकतों को प्रेरना मिलती है यदि निम्न पूर्ती के कारण पानी की कीमत बढ़ जाती है तो लोग इसका उप्योग साफधानी पूर्वक करेंगे उदाहरन के लिए पानी संरक्षन के लिए वे बगीचे में पानी देना बंद कर सकते हैं जब भी पैट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं तो हम शिकायत करते हैं और सरकार पर दोशारूपन करते हैं परंतू, पेट्रोल की कीमत में वृद्धी इसकी अधिक कमी को दर्शाती है और कीमत वृद्धी इस बात का समके तक है कि पेट्रोल कम मात्रा में उपलब्ध है ये पेट्रोल का कम उप्योग करने और वेकल पे कींधनों की तलाश की प्रेरना देता है कुछ अर्थशास्त्रियों का कहना है कि सहाए की कीमतों को वस्तू की पूर्ती का समके तक नहीं होने देती है जब बिज़्ी और पानी को सहाई की युक्दरों पर या नहशुल्ग प्रदान किया जाता है तो उनकी कमी का ध्यान रखे बिना उनका फिजूल उप्योग किया जाएगा यदी पानी नहशुल्व प्रदान किया जाएगा तो किसान पानी प्रदान फसले उगाएंगे भले ही उस क्षेत्र में जल संसाधनों की कमी हो और इन फसलों से दुरलब संसाधन भी कम हो जाएंगे यदी पानी की कीमत दुरलबता के अनुसार निर्धारित की जाए तो किसान क्षेत्र के अनुकूल उप्युक्त फसले उगाएंगे उर्वरक कीटनाशकों पर सहाईकी संसाधनों का प्रयोग बढ़ाएगी जो पर्यावरन के लिए हानिकारक हो सकता है सहाईकी से फिजूल उप्योग को बढ़ावा मिलता है प्रयरना की द्रिष्टी से सहाईकी पर विचार करें और स्वयम से यह पूछी कि क्या किसानों को नहशुव बिजली प्रदान करना आर्थिक द्रिष्टी से उचित है सहाईकी पर बहसः आजकल क्रिशी क्षेत्रक को दी जा रही आर्थिक सहाईकी का आर्थिक ओचित्य एक गर्मा गरम बहस का मुद्दा बन गया है इस बात से तो सभी सहमत की किसानों द्वारा और सामाने तह छोटे किसानों द्वारा विशेश रूप से नई हेच वाईवी प्रौद्योगी की को अपनाने के लिए प्रौद्साहन प्रदान करने हे तो सहाई की दी जानी आवश्यक थी किसान प्रायह किसी भी नई प्रौद्योगी की को जोखिम पूर्ण समझते हैं अतह किसानों द्वारा नई प्रौद्योगी की परक के लिए सहाई की आवश्यक थी कुछ अर्थ शास्त्रियों का मत है कि एक बार प्रोद्योगिकी का लाब मिल जाने तथा उसके व्यापक प्रचलन के बाद सहाई की धीरे धीरे समाप्त कर देनी चाहिए क्यूंकि उनका उद्देश पूरा हो गया है यही नहीं यदेपी सहाई की का देय तो किसानों को लाब पहुंचाना है किंतु उर्वरक सहाई की का लाब बड़ी मातरा में प्राय उर्वरक उद्योग तथा अधिक सम्रिधक शेत्र के किसानों को ही पहुंचता है अता है ये तर्क दिया जाता है कि उर्वकों पर सहाई की जारी रखने का कोई उचित्य नहीं है इनसे लक्षित समूग को लाब नहीं होता और सरकारी कोश पर अनावश्यक भारी बोच पड़ता है देखें बॉक्स दो दशमलवच है दूसरी और कुछ विशेशग्यों का मत है कि सरकार को क्रिशी सहाईक जारी रखनी चाहिए क्यूंकि भारत में क्रिशी एक बहुत ही जोखिम भरा व्यवसाई है अधिकांच किसान बहुत गरीब हैं और सहाईकी को समाप्त करने से वे अपेक्षित आगतों का प्रयोग नहीं कर पाएंगे सहाईकी समाप्त करने से गरीब और अमीर किसानों के बीच असमानता और बड़ेगी तथा समता के लक्षे का उलंगन होगा इन विशेशग्यों का तर्ख है कि यदि सहाईकी से बड़े किसानों तथा उर्वरक उद्योग को अधिक लाब हो रहा है तो सही नीती सहाईकी समाप्त करना नहीं बलकि ऐसे कदम उठाना है जिनसे की केवल निर्धन किसानों को ही इनका लाब मिले 1960 के दशक के अंत तक देश में क्रिशी उत्पादक्ता की वृद्धी से भारत खाद्यानों में आत्म निर्भर हो गया यह निश्चे ही गौरवपूर्न उपलब्धी रही है इसके बावजूद नकारात्मक पहलू ये रहा है कि 1990 तक भी देश की 65 प्रतिशत जनसंख्या क्रिशी में लगी थी अर्थशास्त्री इस निश्कर्ष पर पहुँचे है कि जैसे जैसे देश संपन होता है सकल घरेलू उतपाद में क्रिशी के योगदान में और उस पर निर्भर जनसंख्या में परियाप्त कमी आती है भारत में 1950-90 की अवदी में यदेपी GDP में कृषी के अंचदान में तो भारी कमी आई है पर कृषी पर निर्भर जनसंख्या के अनुपात में नहीं जो 1950 में 67.50 प्रतिशत थी और 1990 तक घटकर 64.90 प्रतिशत ही हो पाए इस क्षेतरक में इतनी उत्पादन वृद्धी तो नियूनतम श्रम के प्रयोग द्वारा भी संभव थी फिर इस क्षेतरक में इतनी बड़ी संख्या में लोगों के लगे रहने की क्या आवश्यक्ता थी इसका उत्तर यहीं है की उद्योग क्षेत्रक और सेवा क्षेत्रक, क्रिशी क्षेत्रक में काम करने वाले लोगों को नहीं खपा पाए अनेक अर्थशास्त्री इसे 1950-90 के दोरान अपनाई गई नीतियों की विफलता मानते हैं इन्हें कीजिए एक चात्र समूर को किसी क्रिशी फार्म पर ले जाएं और प्रयुक्त क्रिशी विधियों का अध्यायन करें अर्थात बीजों की किसमें, उर्वरक, मशीने, सिचाई के साधन, संबद लागतें, विपनिय अधिशेश तथा अर्जिताय तैयार करें यदि विधियों में परिवर्तन की जानकारी क्रिशक परिवार के किसी बुजुर्ग विधस अधस्य से प्राप्त की जाएगी, तो अधिक अच्छा रहेगा उसके बाद ख, निशकर्षों पर अपनी कक्षा में चर्चा करें ख, विबिन उपसमुहों का एक चार्ट बनाएं जिनमें उत्पादन लागत में परिवर्तन, उत्पादक्ता, वीजों के प्रयोग, उर्वकों, सिचाई के साधनों, समय के प्रयोग, विपनिया अधिशेश और परिवार की आएमें परिवर्तनों को दर्शाया गया हो ग्रेटर दन विश्व बैंक, अंतर राश्ट्रिय मुद्रा कोश, विश्व या पार संगठन, जी सेवन, जी एट और जी दस देशों की बैठकों के बारे में समाचार पत्रों की कतरने एक अत्र करें खृषी सहाईकी पर विकसित और विकास शीव देशों द्वारा व्यक्त विचारों पर चर्चा करें कृषी सहाईकी के पक्षव पक्षव में तरकों का अध्यान करें आपका इस विशव में क्या मत है greater than कुछ अर्थशास्त्रियों का तर्क है कि अन्यदेशों विशेश कर विक्सित देशों के किसानों को अधिक सहाई की दे कर अपना गुतपादन अन्यदेशों को निर्यात करने को परोतसाहित किया जाता है क्या आप समझते हैं कि हमारे किसान उन देशों के किसानों से मुकाबला कर पाएंगे चर्चा करें 2.4 उद्योग और व्यापार अर्थशास्त्रियों ने ऐसा पाया है कि निर्धन राष्ट तभी प्रगती कर पाते हैं जब उनमें अच्छे औद्योगिक क्षेत्रक होते हैं उद्योग रोजगार उपलब्द कराते हैं और यह क्रिशी में रोजगार की अपेक्षा अधिक स्थाई होते हैं इनसे आधुनिकी करण और समग्र सम्रिधी को बढ़ावा मिलता है इन्ही कारणों से हमारी पंचवर्शिय योजनाओं में अध्योगिक विकास पर अत्यदिक बल दिया गया था आपने पिछले अध्याय में पढ़ा होगा कि स्वतंत्रता के समय भारत में बहुत कम उध्योग थे अध्यकांश उध्योग सूती वस्त्र पच्चन आदी तक ही सीमित थे जमशेदपुर और कोलकाता में लोहाव इस पात की सुप्रबंधित फर में थी यदि अर्थव्यवस्था का विकास करना था तो हमें ऐसे अध्योगिक आधार का विस्तार करने की आवश्यक्ता थी जिसमें विविद प्रकार के उध्योग हूँ भारतिय अध्योगिक विकास में सार्वजनिक और निजीक शेत्रिक हमारे नीती निर्माताओं के समक्षिक बहुत बड़ा प्रश्न ये था कि अध्योगिक विकास में सरकार और निजीक शेत्र की क्या भूमिका होनी चाहिए स्वतंत्रता प्राप्ती के समय भारत के उध्योगपतियों के पास भारती अर्थविवस्था के विकास है तो उध्योगों में निवेश करने के लिए अपेक्षिक पूंजी नहीं थी स्वतंत्रता प्राप्ती के समय इतना बड़ा बजार भी नहीं था जिसमें उध्योगपतियों को मुख्य परियोजनाई शुरू करने के लिए प्रोचसाहन मिलता यद्यपी उनके पास ऐसा करने के लिए पूंजी भी थी इनी कारणों से सरकार को उध्योगिक शेत्र को प्रोचसाहन देने में व्यापक भूमिका निभानी पड़ी इसके अतिरिक्त भारतिय अर्थव्यवस्था को समाजवाद के पत पर अग्रसर करने के लिए द्वितिय पंचवर्शिय योजना में यह निर्नाय लिया गया कि सरकार अर्थव्यवस्था में बड़े तथा भारी उध्योगों का नियंत्रन करेगी इसका आर्थ ये था कि सरकार उन उद्योगों पर पूरा नियंत्रन रखेगी जो अर्थ्वियवस्था के लिए महत्वपूर्ण थे निजी क्षेत्रक की नीतियां सारवजनिक क्षेत्रक की नीतियों की अनुपूरक होंगी और सारवजनिक क्षेत्रक अग्रणी भूमिका निभाएगा औद्योगिक नीती प्रस्ताफ 1956 भारी उद्योगों पर नियंतरन रखने के सरकार के लक्षे के अनुसार औद्योगिक नीती प्रस्ताफ 1956 को अंगीकार किया गया इस प्रस्ताफ को द्वितिय पंचवर्शिय योजना का आधार बनाया गया ग्वितिय योजना में ही समाज के समाजवादी स्वरूप का आधार तयार करने का प्रयास किया गया इस प्रस्ताव के अनुसार उद्योगों को तीन वर्गों में वर्गी कृत किया गया प्रथम वर्ग में वे उद्योग शामिल थे जिन पर सरकार का अनन्य स्वामित्व था दूसरे वर्ग में वे उद्योग शामिल थे जिनके लिए निजीक शेत्रक सार्वजनिक शेत्रक के साथ मिलकर प्रयास कर सकते थे परंतु जिन में नई एकायों को शुरू करने की एक मात्र जिम्मेदारी राज्य की होती तीसरे वर्ग में वे उद्योग शामिल थे जो निजी क्षेत्रक के अंतरगत आते थे यद्यपी निजी क्षेत्रक में आने वाले उद्योगों का भी एक वर्ग था लेकिन इस क्षेत्रक को लाइसेंस पद्धती के माध्यम से राज्य के नियंत्रन में रखा गया नए उद्योगों को तब तक अनुमती नहीं दी जाती थी जब तक सरकार से लाइसेंस नहीं प्राप्ट कर लिया जाता था इस नीती का प्रयोग पिछड़े क्षेत्रों में उद्योगों को प्रोचसाहित करने के लिए किया गया यदि उद्योग आर्थिक रूप से पिछड़े क्षेत्रों में लगाए गए तो लाइसेंस प्राप्त करना आसान था इसके अतिरिक्त उन्हे कैयों को कुछ रियायते जैसे करलाब तथा कम प्रशुर्प पर बिजली दी गई इस मीटी का उद्देशिक शेत्रिय समानता को बढ़ावा देना था वर्तमान उद्योग को भी उत्पादन बढ़ाने या विविद प्रकार के उत्पादन वस्तूओं की नई किस्मों का उत्पादन करने के लिए लाइसेंस प्राप्ट करना होता था इसका अर्थ यह सुनिश्चित करना था कि उत्पादित वस्तूओं की मात्रा अर्थव्यवस्था द्वारा अपेक्षित मात्रा से अधिक ना हो उत्पादन बढ़ाने का लाइसेंस केविल तभी दिया जाता था जब सरकार इस बात से आश्वस्त होती थी कि अर्थव्यवस्था में बड़ी मात्रा में वस्तूँ की आवश्यक्ता है लगू उद्योग, 1955 में ग्राम तथा लगू उद्योग समिती जिसे करवे समिती भी कहा जाता था ने इस बात की संभावना पर विचार किया कि ग्राम विकास को प्रोटसाहित करने के लिए लगू उद्योगों का प्रयोग किया जाए लगू उद्योग की परिभाशा किसी एकाई की परिसंपत्तियों के लिए दिये जाने वाले अधिक्तम निवेश के संदर्ब में दी जाती है समय के साथ साथ निवेश की सीमा भी बदलती रही है 1950 में लगू उद्योगे के काई उसे कहा जाता था जो पांच लाक रू का अधिक्तम निवेश करती थी इस समय एक करोड रू का अधिक्तम निवेश किया जा सकता है ऐसा माना जाता था कि लगू उद्योग अधिक श्रम प्रधान होते हैं अर्थात उनमें बड़े पैमाने के उद्योगों की अपेक्षा श्रम का प्रयोग अधिक किया जाता है। अताहवे अधिक रोजगारों का स्रिजन करते हैं। लेकिन ये बड़ी उद्योगिक फर्मों के साथ प्रतिसपरधा नहीं कर सकते। ये स्पाष्ठ है कि लगू उद द्योग के लिए आरक्षित कर दिया गया। ऐसे आरक्षन की कसोटी यह थी कि ये एकाईयां उन वस्तूओं के विनिर्मान के योग्य हैं। उन्हें अन्यर रियायतें भी दी गई थी जैसे कम उत्पाद शुर्थ तथा कम ब्याजदरों पर बैंकरिन। 2.5 व्यापार नीती आयात प्रतिस्थापन भारत द्वारा अपनाई गई गोद्योगिक नीती व्यापार नीती से घनिष्ट रूप से संबध थी। प्रथम साथ पंच वर्षिय योजनाओं में व्यापार की विशेष्टा अंतरमुखी व्यापार नीती थी। तक्मीकी इस नीती को आयात प्रतिस्थापन कहा जाता है। इस नीती का उद्देश आयात के बदले घरेलू उत्पादंद्वारा पूर्ती करना है। प्रशुल्क और कोटा। से देशी फर्मों की रक्षा होती है। कि यदि आयातों पर प्रतिबंध लगाया जाता था तो विलासिता की वस्तूओं के आयात पर विदेशी मुद्रा खर्च होने की संभावना बढ़ जाती। 1980 के दशक के मध्य तक मिर्याद समवर्धन पर कोई गंभीर विचार नहीं किया गया था। ओद्योगिक विकास पर मीतियों का प्रभावह प्रथम साथ पंचवर्षिय योजनाओं के दोरान भारत के ओद्योगिक शेत्रक की उपलब्धियां वस्तुतह उलेकनिय रही हैं। ओद्योगिक शेत्रक द्वारा प्रदत्त जीडीपी का अनुपात 1950-51 में 13 प्रतिशत से बढ़कर 1990-91 में 24.6 प्रतिशत हो गया। GDP से ओद्योगों में हिस्सेदारी में बड़ोतरी विकास का एक महत्वपूर्ण सूचक है। इस अवधी के दोरान ओद्योगिक शेत्रक की 6 प्रतिशत वार्षिक सम्रुद्धी दर प्रशन सनिय है। भार्तिए ओद्योग सूती वस्त्रव और पर्चसन तक ही सीमित नहीं थे। वस्तुता ओद्योगिक शेत्रक प्रायह सार्वजनिक शेत्रक के कारण विविद्धा पूर्ण बन गया था। लगू उद्योगों के सम्वर्धन से उन लोगों को अफसर प्राप्थ हुए जिनके पास व्यवसाय में प्रवेश करने के लिए बड़े फर्मों को प्रारंब करने हितु पूंजी नहीं थी। विदेशी प्रतिसपर्धा के प्रतिस अन्रक्षन से उन इलेक्ट्रोनिकी व आटो मुबाइल ख्षेत्रकों में देशी उद्योगों का विकास हुआ, जिनका विकास अनेथा संभव नहीं था। भारतिय अर्थव्यवस्था की सम्वृद्धी में सार्वजनिक शेत्रक द्वारा किये गई योगदान के बावजूद कुछ हर्थशास्त्रियों ने सार्वजनिक शेत्रक के अनेक उद्यमों के निश्पादन की कड़ी आलोचना की है। इस अध्याय के प्रारंब में ये प्रस्तावित किया गया था कि शुरू में सार्वजनिक शेत्रक की आवश्यक्ता अधिर थी। अब यह व्यापक रूप से स्वीकार किया गया है कि सरकारी उद्यमों ने कुछ वस्तूँ वेवं सेवाओं का उद्पादन प्रायह उन पर एकादिकार रखते हुए, जारी रखा, जिनकी कोई आवश्यक्ता नहीं थी। दूरसंचार सेवा का प्रावधान किया जाना दूसरा उदाहरन है। इस उद्योग को सार्वजनिक शेत्रक में आरक्षन प्रदान किया गया जबकि देखा गया कि निजी क्शेत्रक के फंभी उपलब्द करा सकते हैं। 1990 के दशक के अंध तक भी प्रतिसपरधाना होने के कारण व्यक्ती को टेली फून कनेक्शन लेने में लंबे समय तक प्रतीक्षा करनी पड़ती थी। इसका दूसरा उदाहरन मौडन ब्रेड की स्थापना है जो ब्रेड वे निर्मान करने वाली एक फंभ है जैसे की निजी क्शेत्रक ब्रेड का निर्मान ही नहीं कर सकता था। 2001 में ये फंभ निजी क्शेत्रक को बेच दी गई। मुख्या बात यह है कि भारतिय अर्थ व्यवस्था को योजना विक्सित करने के चार दशक बाद भी इन दोनों के बीच को ये अंतर नहीं किया गया की क केवल सार्वजनिक। क्शेत्रक क्या कर सकता है और क मिजी क्शेत्रक भी क्या कर सकता है। उदाहरण के लिए आज भी केवल सार्वजनिक क्शेत्रक ही राश्ट्रिय सुरक्षा प्रदान करता है। यद्यपी सार्वजनिक क्शेत्रक होटलों की भी व्यवस्था कर सकता है तथा पी सरकार होटल चलाती है। इस आधार पर कुछ विद्वानों ने ये तर्ग दिया है कि राज्य को उन क्षेत्रों से हट जाना चाहिए जिनमें निजी क्षेत्र कार्य कर सकते हैं। सरकार ऐसी महत्वपूर्ण सेवाओं पर संसाधनों का समकेंद्रिन कर सकती हैं जिनहें निजी क्षेत्र को उपलब्ध नहीं करा सकते। अनेक सारवजनिक शेत्रक की फर्मों ने भारी नुकसान उठाया था लेकिन उन्होंने काम जारी रखा क्योंकि किसी सरकारी उपक्रम का बंद किया जाना कठिन है। भले ही इसके कारण राश्ट्र के सीमित संसाधनों का निकास होता रहे। इसका अर्थ यह नहीं है कि निजी फर्मों को सदैव लाब होता ही हो। वास्तव में कुछ सारवजनिक शेत्रक की फर्मों मूलतह निजी फर्मों थी जो हानी के कारण बंद होने को थी। उसके बाद कामगारों की नौकरियों की संरक्षा के लिए उनका राश्ट्रिय करण कर दिया गया। वहराल नुकसान उठाने वाली निजी फर्मों अपने को बनाए रखने के लिए संसाधनों का अप्वयय नहीं होने देंगी। किसी उध्योग को शुरू करने के लिए आवश्षिक लाइसेन्स का कुछ उध्योगिक घरानों। द्वारा दुरुपयोग किया गया। बड़े उध्योग पती नई। फर्म शुरू करने के लिए नहीं बलकी नए। प्रतिस्पर्दियों को रोकने के लिए लाइसेंस प्राप्त कर लेते थे पर्मिट लाइसेंस राज के अत्यदिक नियमन के कारण कुछ फिर्मो कार्य कुशल नहीं बन पाए उद्योगपती अपने उत्पादन के विशे में विचार करने की अपेक्षा लाइसेंस प्राप्त करने की कोशिश में और संबंदित मंत्रालयों में लॉबी बनाने में समय व्यतीत करते थे विदेशी प्रतिस्पर्धा से संरक्षन की आलोचना भी इस आधार पर की जा रही है कि यह उस स्थिती के बाद भी जारी रहा जब ये सिध्ध हो चुका था कि इस से लाब के स्थान पर नुकसा ना देखोगा आयातों पर प्रतिबंदों के कारण भारतिय उप्भुकताओं को उन वस्तूओं को खरीदना पड़ता था जिनका उत्पादन भारतिय उत्पादक करते थे उत्पादक इस बात से अवगत थे कि उनके पास एक आबद बाजार है अतह उन्हें अपनी वस्तूओं की गुनवत्ता सुधारने हेतु कोई प्रेरणा नहीं थी जब वे घटिया वस्तूओं को उन्ची कीमतों पर बेच सकते थे तब वे उनकी गुनवत्ता में सुधार करने की क्यूं सोचते आयातों की प्रतिसपरधा ने हमारे उत्पादकों को और अधिक दक्ष बनने को बाध्य किया कुछ अर्थशास्त्रियों का भी मत है की सार्वजनिक शेत्रक का प्रयोजन लाब कमाना नहीं है बलकि राष्ट के कल्यान को बढ़ावा देना है इस दृष्टी से सार्वजनिक शेत्रिक की फिर्मों का मूल्याकन जनता के कल्यान के आधार पर किया जाना चाहिए उनका मूल्याकन उनके द्वारा कमाए गए लाबू के आधार पर नहीं किया जाना चाहिए सन्रक्षन के संबंध में कुछ अर्थशास्त्रियों का यह मत है कि हमें विदेशी प्रतिस्पर्धा से उत्पादनों का सन्रक्षन तब तक करना चाहिए, जब तक धनी राष्ट रैसा करते रहें, इन सभी विरोधों के कारण अर्थशास्त्रियों ने हमारी नीती में परिवर्तन करने का आग्रह किया अन्य समस्याओं सहित इस समस्या के कारण सरकार ने 1991 में नई आर्थिक नीती प्रारंब की 2.6 निशकर्ष प्रथम साथ पंचवर्षिय योजनाओं के दोरान भारतिय वर्थव्यवस्था की प्रगती उलेखनिय रही हमारे उद्योग स्वतंत्रता प्राप्ती के समय की स्थिती की तुलना में विविद्धा पून हो गए हरित क्रांती के परिनामस्वरुप भारत खादय उत्पादन में आत्म निर्भर बन गया भूमी सुधारों का परिनाम ये हुआ कि ग्रिनित जमीदारी प्रथा का उन्मूलन हो गया और द्योगिक शेत्र में अनेक अर्थशास्त्री सार्वजनिक शेत्र के उद्यमों के निश्पादन से असंतुष्ट थे अतिशे सरकारी नियमन के कारण उद्यम्रिती अवरुद हो गई आत्म निर्भरता के नाम पर भारतिय उत्पादकों का सनरक्षन विदेशी प्रतिसपरधा से किया गया और इससे उन्हीं उनके द्वारा उत्पादित वस्तूओं की गुनवत्ता में सुधार करने की प्रेरणा नहीं मिली भारतिय नीतिया अंतर मुखी थी उससे एक सशक्त निर्यात क्षेत्रक विक्सित करने में विफल रहे बदलते हुए वैश्विक आर्थिक परिद्रश्य के प्रसंग में ये सर्वत्र महसूस किया जा रहा था कि आर्थिक मीती में सुधार करने की आवशक्ता है भारती अवर्थ्वियवस्था को और अधिक सफल बनाने के लिए 1991 में एक नई आर्थिक मीती शुरू की गई इस विशय पर अगले अध्याय में चर्चा की जाएगी पुनरावर्तन Greater than स्वतंत्रता प्राप्ती के बाद भारत ने एक आर्थिक पद्धती की कल्पना की जिसमें समाजवाद और पुन्जिवाद की विशेशताएं सम्मिलित थी इसकी परिनती मिश्रित अर्थ्वियवस्था मॉडल के रूप में हुई Greater than सभी आर्थिक योजनाएं पंचवर्शिय योजनाओं के माध्यम से ही निर्मित की गई है Greater than पंचवर्शिय योजनाओं के लक्षे हैं सम्वृद्धी, आधुनिकी करण, आत्मनिर्भरता और समानता Greater than क्रिशी क्षेत्रक में मुख्य नितिगत पहल थे भूमी सुधार तथा हरित क्रांती Greater than इन पहलों से भारत को खाद्यानों के उत्पादन में आत्मनिर्भर बनने में सहायता मिली ख्रिशी पर निर्भर रहने वाले लोगों का अनुपात कम नहीं हुआ, जैसी की आशा थी Greater than ओद्योगिक क्षेत्रों में नीतिगत आयात स्थानापन पहलों ने सकल धरेलू उत्पाद के लिए इसके योगदान में वृद्धी की Greater than ओद्योगिक क्षेत्रक में एक बड़ी कमी यह थी कि सार्वजनिक क्षेत्रक की कार्य पद्धती कुशल नहीं थी क्योंकि यह घाटे की और उन्मुख थी जिसके परिनामस्वरूप राष्ट्र के सीमित संसाधनों का बहिर्गमन और नुकसान हुआ अभियास एक, योजना की परिभाषा दीजिए, प्रिशन वाचक चिन है दो, भारत ने योजना को क्यों चुना तीन, योजनाओं के लक्ष क्या होने चाहिए उच्च पैदावार वाली किस्म, HYV, बीज क्या होते हैं पांच, विक्रय अधिशेश क्या है श, क्रिशी क्षेत्रत में लागू किये गए भूमी सुधार की आवश्चता और उनके प्रकारों की व्याख्या कीजिए साथ, हरिद क्रांती क्या है, इसे क्यों लागू किया गया और इससे किसानों को कैसे लाब पहुँचा संक्षेप में व्याख्या कीजिए 8. योजना उद्देश्य के रूप में समानता के साथ सम्रुद्धी की व्याख्या कीजिए 9. क्या रोजगार स्रीजन की दृष्टी से योजना उद्देश्य के रूप में आधुनिकी करन विरोधाभास पैदा करता है व्याख्या कीजिए 10. भारत जैसे विकास शीर देश के रूप में आत्मा निर्भरता का पालन करना क्यूं आवश्यक था 11. किसी अर्थवियवस्था का क्षेत्रक गर्थन क्या होता है क्या यह आवश्यक है की अर्थवियवस्था के जीडीपी में सेवा क्षेत्रक को सबसे अधिक योगदान करना चाहिए तिपनी करें 12. योजना अवधी के दोरान और द्योगिक विकास में सार्वजनिक क्षेत्रक को ही अग्रणी भूमिका क्यूं सौपी गई थी 13. इस कथन की व्याख्या करें 14. हरित क्रांती ने सरकार को खाध्यानों के प्रापन द्वारा विशाल सुरक्षित भंडार बनाने के योगे बनाया ताकि वह कमी के समय उसका उप्योग कर सके 14. सहाई की किसानों को नई प्रोध्योगिकी का प्रयोग करने को प्रोधसाहित तो करती है पर उसका सरकारी वितपर भारी बोज पड़ता है इस तथ्य को ध्यान में रख कर सहाई की की उप्योगिता पर चर्चा करें 15. हरित क्रांती के बाद भी 1990 तक भारत की 65 प्रतिशत जनसंख्या क्रिशी क्षेत्रक में ही क्यूं लगी रही 16. यद्य पी अद्योगों के लिए सार्वजनिक क्षेत्रक बहुत आवश्यक रहा है पर सार्वजनिक क्षेत्रक के अनेक उपक्रम ऐसे हैं जो भारी हानी उठा रहे हैं और इस क्षेत्रक के अर्थ्व्यवस्था के संसाधनों की बरबादी के साधन वने हुए हैं इस तत्य को ध्यान में रखते हुए सार्वजनिक ख्षेत्रक के उप्क्रमों की उप्योगिता पर चर्चा करें 17. आयात प्रतिस्थापन किस प्रकार घरेलू उद्योगों को सनरक्षन प्रदान करता है 18. और द्योगिक नीती प्रस्ताव 1956 में निजीक शेत्रक का नियमन क्यों और कैसे किया गया था